आप लोग मेरे चैनल पर न्यू हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और दोस्तों में शेयर कर दीजिए। आज हम लोग कुछ Quadratic इक्वेशन का क्वेश्चन बनाने जा रहे हैं जो बहुत महत्वपूर्ण है एग्जाम के दृष्टि से देखा जाए तो। तो विच आर ट्रू कह रहा है कि which are true for equation दिया है x square a x square plus b x plus c equal to zero. Quadratic equation है। इफ ए इक्वल टू दिया आपका ग्रेटर देन जीरो, बी के मान दिया है जीरो और सी के मान है ग्रेटर देन जीरो। दिया है कि यहाँ पर एक Quadratic इक्वेशन दिया हुआ है द्विघात समीकरण, और कह रहा है कि के लिए कौन सत्य है जबकि यहाँ दिया हुआ है, मतलब कि ए के मान ग्रेटर देन हम, मतलब ए के मान जो होगा हमेशा आपका धनात्मक होगा, पॉजिटिव होगा, बी के मान हमेशा जीरो होगा और सी के मान हमेशा पॉजिटिव होगा। तो कह रहा है चार गो आपका ऑप्शन दिया हुआ है। एक कह रहा है कि दो बराबर मूल होगा, मतलब इक्वल रूट हो जाएगा, एक वास्तविक मूल होगा। तो आप मेरे दोस्त समझ समझिए कि यहाँ पर अगर दो को वास्तविक मूल होता तो यह सही रहता, ये तो हंड्रेड परसेंट गलती हो गई। दो को वास्तविक मूल हो सकता है, रियल हो सकता है, रियल, रियल रूट मिल सकता है वास्तविक, और नहीं तो imaginary मिल सकता है, और नहीं तो अगर, अगर रेशनल रूट का है तो दो रेशनल रूट मिलेगा, आ नहीं तो दो आपका irrational, मतलब पेयर में हमेशा लाई करता है। तो यह ग-, यह तो हंड्रेड परसेंट गलत सही हो गया। पहला ही बार में इसको हम गलत काट देंगे, क्योंकि यह एक वास्तविक मूल दो द्विघात समीकरण में एक वास्तविक मूल नहीं हो सकता, होगा तो दोनों होगा और नहीं तो दोनों नहीं होगा। अगर एक रियल दोनों अगर होगा तो कॉम्प्लेक्स होगा, imaginary होगा, दोनों, ए, रे-, रेशनल आएगा तो रेशनल आएगा, दोनों आएगा तो मतलब कि irrational आएगा, दोनों आएगा तो रियल आएगा। तो वह यह गलत दे दिया है। दोनों भिन्न है, यह दिया है दोनों भिन्न है तो सही बात है, दोनों भिन्न हो सक, हो, हो सकता है अनइक्वल रूट। इसमें से कहा नन ऑफ दी, मतलब इसमें से कोई नहीं, कोई मूल इसमें नहीं मिलेगा। तो चलते हैं कि चारों ऑप्शन में कौन सही है उसको देखते हैं। तो दिया हुआ है कि a x, a x square plus b x equal to zero, b, b x plus c equal to zero दिया हुआ मेरे दोस्त। और ध्यान देंगे यहाँ पर हम लोगों का अगर हम discriminante लिखते हैं तो इसका मान होता है d equal to b square four A c होता है। और ध्यान देंगे इसका मान तो आपको दिया है कि ए के मान आपका पॉजिटिव हमेशा रहेगा, बी के मान हमेशा जीरो रहेगा और सी के मान हमेशा जो पॉजिटिव रहेगा। तो यहाँ पर वैल्यू डाल दे रहे हैं, यहाँ पर एक, यहाँ पर आपका हो जाएगा बी के मान डालेंगे तो जीरो हो जाएगा, यह हो जाएगा फोर, यह हमेशा पॉजिटिव रहेगा, आई हमेशा पॉजिटिव। तो ध्यान देंगे कि जब यह आपका हमेशा पॉजिटिव रहेगा, हमेशा पॉजिटिव, तो मतलब कि ए सी हमेशा क्या हो जाएगा, पॉजिटिव रहेगा। आप पॉजिटिव में अगर ध्यान देंगे, पॉजिटिव में अगर नेगेटिव मल्टीप्लाई होता है तो हमेशा नेगेटिव होगा, मतलब कि डी के जो मान आएगा हमेशा नेगेटिव, मतलब कि यह जो आगे आएगा लेस देन, मतलब कि यहाँ पर आपका नो रियल रूट मिलेगा, नो रियल रूट मिलने वाला है, मतलब कि कोई वास्तविक, कोई वास्तविक मूल नहीं मिलेगा यहाँ पर। समझ गए मेरे दोस्त, आई होप आप समझ गए होंगे। तो यह आपको मेन कंडीशन दे दिया है कि ए के मान ग्रेटर देन, बी के मान जीरो और सी के मान आपका ग्रेटर देन। तो इसी पर मतलब यह पूरा मतलब कि आपको रूट का जो नेचर है, नेचर को ही मतलब कि बता दे रहा है कि इसका मतलब कि गुण कैसा है, नेचर का रियल होगा कि अवास्तविक होगा कि वास्तविक नहीं होगा, तो ये आपको बता दे रहा है। आई होप मेरे दोस्त आपको समझ में आया होगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जाने की अनुमति दीजिए। जय हिंद।